Friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी Worksheet number 15 Hindi Subject की है बेटा, 7th Class के बच्चों के लिए है, 17 तारीख की है, ठीक है। तो जो कि बेटा क्या है आपकी पापा खो गए नामक नाटक से ली गई है। संवाद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो देखो पेड़ यहाँ पर किससे बात कर रहा है? लेटर बॉक्स से। तो लेकिन चिट्ठी जैसी लिखी गई हो लाल ताऊ, जिसे लिखी गई हो लाल ताऊ उसे ही पढ़नी चाहिए, ठीक है। तो लाल ताऊ वो किसको बोल रहा है? लेटर बॉक्स को। वह प्राइवेट होती है, प्राइवेट। तो पेड़ बोल रहा है लेटर बॉक्स को। फिर लेटर बॉक्स क्या बोलता है बेटा कि मैं कहाँ किसी की चिट्ठी पास रख लेता हूँ, जिसकी होती है उसे ही मिल जाती है। किसी की गुप्त बातें मैं कब बाहर निकलने देता हूँ, वह मुझ तक ही रहती है, इसलिए तो मुझे अपना बहुत महत्व लगता है। तो वो उसको बोल रहा है, ठीक है। अब नेक्स्ट बेटा एक आदमी आता है वहाँ पर, ठीक है। तो वो आदमी आपस में बातें करता है, बोलता है मैं बच्चे उठाने वाला हूँ, दूसरा कोई काम करने की मेरी कोई इच्छा नहीं होती है। अभी थोड़ी देर पहले एक घर से यह लड़की उठाई है मैंने, गहरी नींद सो रही थी, अब तक उठी नहीं है, उठेगी भी नहीं। मैंने इसे थोड़ी बेहोशी की दवा जो दे दी है, अब मुझे लगी है भूख। तो वो इस तरीके से बातें करा। दिन भर कुछ खाने का वक्त ही नहीं मिला, पेट में जैसे चूहे दौड़ रहे हों। तो ऐसा क्या किया जाए कि इसे यही लौटाकर अपने जरा कुछ खाने की तलाश करें, देखे कुछ मिल जाए तो। इतनी रात गए यहाँ इस वक्त अब किसी का आना मुमकिन नहीं है, ठीक है। तो देखो वो सोचता है इतनी रात गए यहाँ पर किसी का आना मुमकिन नहीं है, तो वो अब इसको यहाँ पर लेटाकर अपने खाने की तलाश में जा सकता है। ओके, तो बेटा देखो अब इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। यहाँ लाल ताऊ किसे कहा गया है? तो बेटा किसे कहा गया है? लेटर बॉक्स को, ठीक हो। तो आप क्या लिखोगे? लेटर बॉक्स को। अब संवाद को पढ़कर आपको क्या लगता है, यह क्या यहाँ पर क्या हुआ होगा? तो बेटा देखो संवाद को पढ़कर क्या लगेगा बेटा आपको, मैंने अपने तरीके से लिखा, आप अपने तरीके से लिख सकते हो जो भी आपको लगे, ये पढ़कर समझ आया हो। संवाद को पढ़कर लगता है कि शायद लेटर बॉक्स यानी कि लाल ताऊ दूसरों की चिट्ठियों को पढ़ रहा होगा, तभी पेड़ उसे इस बात पर टोक दिया होगा, ठीक है। पेड़ ने उसे इस बात पर टोक दिया होगा, तो ऐसा कुछ हुआ होगा। ओके, अब बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बच्चा उठाने वा-, बच्चा उठाने वाले आदमी ने लड़की को कहाँ से उठाया था? तो बेटा एक घर से उठाया था। तो आप क्या लिखोगे? एक घर से उठाया था, ठीक है। बच्चा उठाने वाले आदमी ने लड़की को, ये काट देना, लिख देना लड़की को एक घर से उठाया था, ठीक है। अब पेट में जैसे चूहे दौड़ रहे हों, इस वाक्य से आप क्या समझते हैं? तो बेटा देखो इस वाक्य से क्या मतलब है, तो क्या लिखोगे? इस वाक्य का अर्थ है बहुत तेज भूख भूख सही लिख लेना बेटा, ठीक है, भूख लगना, ठीक है, बहुत तेज भूख लगती है बेटा जब ऐसे लगता है कि पेट में क्या है, चूहे दौड़ रहे हों। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा कि बच्चे उठाने बच्चे उठाने वाले लोगों से आपकी आप अपनी रक्षा कैसे कर सकते हैं, सोच कर लिखिए। तो बेटा देखो आपके दिमाग में भी काफ़ी क्वेश्चंस होंगे कि हम कैसे रक्षा कर सकते हैं, तो आप लिख सकते हो। देखो जैसे मैंने बताया, हमें किसी अजनबी से बातें नहीं करनी चाहिए, न ही उनके द्वारा दी गई कोई वस्तु खानी चाहिए। हमें घर पर छोटे बच्चों को अकेले घर पर नहीं छोड़ना चाहिए, ठीक है, यहाँ पर एक बार ही घर लिखना, अकेले हमें घर पर छोटे बच्चों को अकेले नहीं छोड़ना चाहिए। किसी अजनबी के कहने पर घर का मेन दरवाज़ा नहीं खोलना चाहिए, ठीक है, जब भी कोई बाहर से आवाज़ लगाए तो हमें वो नहीं खोलना चाहिए जब बड़े घर में ना हो। तो नेक्स्ट क्या है बेटा, एक गतिविधि दी गई है जिसमें आपको क्या बोला गया है, आपसी सुरक्षा हम कैसे कर सकते हैं, इस विषय पर अपने माता-पिता, अभिभावक या आस पड़ोस के लोगों से बातचीत करके एक योजना बनाकर अपने दोस्तों के साथ चर्चा कीजिए, ठीक है। देखो बेटा, हम अपनी सुरक्षा के लिए अपने आस पड़ोस व मोहल्ले के लोगों से बात कर एक योजना बना सकते हैं कि अपने मोहल्ले में दो से तीन लोग रोज़ अपने मोहल्ले की रक्षा का कार्य करें, अगले दिन कोई और इस कार्य को करेगा, ठीक है। फिर क्या लिखोगे, अगले दिन कोई और दो से तीन लोग यह कार्य करें। किसी अजनबी को अपने मोहल्ले में देख उसे पूछा पूछताछ करे और न बताने पर तुरंत पुलिस को सूचित करे। तो ऐसा कुछ बेटा आपके दिमाग में भी है तो वो भी आप योजना लिख सकते हो, मैंने आपको बता दी है। इस वीडियो में बेटा इतना ही। अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट Worksheet में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.